एलफा बैट की एक्जेट पोडिंग लिखी गई है एलफा बैट की नमब य्विज़ों जिन बच्छों को एलफा पैट टॉपिक पढ़ना हो आज शाम को चार बजे पढ़ सकता है चार से लेकर च्छा बजे के क्लास में हम अलफाबेट टॉपिक के बारे में पढ़ने वाले हैं येस बेटा अविशेक गुड़ आफटर नून बेटा हम एक दम ठीक टाग विल्कुल बढ़िया आशा करता हूं कि आप सब बच्चे बहुत अच्छे होंगे था जेरे दोस्तों आपके बाइच जानते हैं दोगो आर आता है 18 पे ई आता है पांच पे जी आता है साथ पे आई 9 पे दोस्तों ओ आता है 15 पे, N14 पे, E 1 और 12 पे exactly alphabet की numbering को same लिखकर दिया गया तो मैं ये काम करता हूँ P आता है 16 पे S आता है 19 पे अगर इतना महत करता हूँ option number 1 और 2 तो बेटा eliminate ही होगे option number 1 और 2 तो बेटा out ही होगे अब बीच की कहानी में difference देख लो बेटा 9 दोनों पे है, 3 दोनों पे है 20 दोनों पे है, U21 पे आता है बचो, U को देखती मेरा उत्तर आगया 3 नमबर 4 करने की need नहीं है पूरा सवाल लिखने की बेटा नहीं होती आप options को verify कर लिया कि ये, options से ही आपको बात का idea बन जाएगा, options से ही आप आपको समझ पाएंगे कि क्या आपका उत्तर बनना चाहिए दो सवाल हो चुके है तीसरा सवाल दोस्तों, बहुत ही बढ़िया question दिया गया जी, odd one out topic का odd one out का दोस्तों मतलब होता है, विजातिय विजातिय का मतलब होता है जाती से अलग करना जाती से अलग का दोस्तों मतलब होता है कि चार में से तीन बाते एक जैसी है चौथा पॉइंट बेटा अलग करना है तो अलग क्या है आईए उसकी बात कर लेते हैं कई बच्चे कर भाएंगे दोस्तों इस सवाल में टाइम दे रहा हूं जी एक मिनट का एक मिनट का टाइम इस मोर देन सफिशेक आज तो कहानी गडबड हो गई आज तो स्टार्टिंग में मामला उठापटक हो गया बाई एं पेपर स्टार्ट किया स्टार्ट करते भाई साब ओह बलपरेस सिंग मेरे हाल बहुत बढ़ी है वरे सासरीकाल जावा ठीक था ओके विपोर्ट है वरे चल मेरे भाई 23 प्रसेंट बालक की इस सवाल का उत्तर दे पारे अरे थोड़ा हिंट दे दूँ आपको बचे प्राइम नंबर प्राइम नंबर आप जय संख्याएं साथ सेकिंड बचे हैं प्राइम नंबर बिटा बोलने के पाद आप नहीं कर पाओगे अठारा प्रसेंट बालक वाओ दोस्तो 319 के अलावा बाकी तीनों नंबर प्राइम हैं बाकी तीनों संख्याएं एभज्या संख्याएं बाकी तीनों नंबर बिटा प्राइम नंबर हैं अब किसी किसी बालक के मन में यह डाउट आ सकता है कि सब प्राइम नंबर को वेरिफाई कैसे करते हैं कि दिया गया नंबर प्राइम नंबर है या नहीं है विटा प्राइम नंबर के बारे में पता कैसे लगाना है तो आप देखिएगा मैं आपको 10 सेकंड बतारूं कि प् ये बात आपको देखनी है, ये बात आपको ट्राइ करनी है, तो बटा देखो आप इसका जो वे होता है करने का, वो होता है कि इनसे बड़ी, जस्ट इनसे बड़ी स्क्वाइर नंबर देखो बिटा, इनसे बड़ा स्क्वाइर नंबर देखो, तो मैं देखो इनसे बड़ा स प्राइम नंबर से डिवाइड करके चेक करना पड़ेगा इन से छोटे डिवाइड नंबर से चेक करना पड़ेगा तो इन से छोटे प्राइम नंबर क्या होते हैं 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17 यही होते हैं ना बेटा 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17 तो बच्छों 2 से भाग देकर चेक करने की नीड नहीं है मुझे दिखर है कि सारे नंबर और है योग तीन से कोई नहीं कट रहा, अंकों का योग तीन से कोई नहीं कट रहा, पांच से भाग करने की भी नीड नहीं है, क्योंकि बेटा, नौ और साथ सब के लास्ट में है, तो लास्ट में पांच और जीरो आता है, तो पांच से भाग करने की नीड नहीं है, बस आपको इन से बाग करे चेक करना था दोस्तों इन से बाग करके चेक करना था साथ में साचोप 28 नहीं कट पाएगा 11 यह नंबर 11 से कट दोस्तों यहां थोड़ा confusion बन सकता है सबसे ज़्यादा इजी बात कि यह होती है कि अगर आप यह square नियम लगाऊगे इससे कभी आपको डलती नहीं होगी इससे बिटा कभी आपको fault नहीं होगा एक बालक कहरा जी पेपर में इतना time नहीं मिलता भया पेपर में time मिलता है sufficient अगर आपने ठोड़ी class को पढ़ रखा है ठोड़ा बिटा आपने इन पर काम कर रखा है न तो time की कोई कभी नहीं है बिटा time पेपर में बहुत मिलता है चिंता करने की बात नहीं आपसे एक मिनट लेगा कोई सवाल आपसे 10 seconds लेगा साड़े 300 बच्चे लाइव होने वाले हैं class में 342, 347 नहीं बालक ये सोचते हैं बेटा बैभाव बालक ये सोचते हैं कि प्रतेग सवाल 5-5 seconds में होना चाहिए वो ये नहीं सोचते हैं कि exam में time कितना है और क्या करना है वो ये उमीद करके बैठे हैं कि सारे सवाल 5-5 seconds में हो जाएं देखो जी माइनस 4 प्लस 4 माइनस 4 प्लस 4 ये लॉजिक चल रहा है पिटा 19 में से 4 कम करूँगा ओ आएगा पिटा के में 4 जोड़ूँगा तो भी ओ आएगा दे में 4 कम करूँगा जैड आएगा और जी में अगर 4 जोड़ूँगा के आएगा दोस्तो माइनस 4 प्लस 4 का लॉजिक था माइनस 4 और प्लस 4 को alternate sequence में दिया गया था very easy very simple question तो पांचवा सवाल आपके सामने आया एक और अगरा ही अच्छा सवाल दोस्तों शांदार सवाल ही गलती मत करना भाई एक मिनिट का टाइम दे रहां भाई साथ आज आपको समय मिल रहा है खूब ठोड़ा पेपर अच्छा आया ना बेटा ठोड़ा पेपर बढ़िया आया ना तो भईया पेपर बढ़िया तो खानी भी बढ़िया 57 परसेंट बालक कर पाए 57 परसेंट आधी क्लास आज मेरे को लग रहा है लीडर बोर्ड में दिक्कत हो जाएगी आज मेरे को लग रहा है कि पांच के पांच कॉस्चन में फॉल्ट हो जाएगा ना बेटा पी ओ एस एस आई बी एल ए अगली स्पेशल क्लास मंडे को आएगी पेटा अगली स्पेशल क्लास मंडे को आएगी अरे आज पास के अक्षर देखकर आईडिया कर लिया होता आज पास के अक्षर देखकर आईडिया लगा लिया होता नहीं मैंना 16 और दो 18 15 और दो 17 दो दो एड़ किया हुआ है 19 दो 21 19 दो 21 9 और दो 11 दो और दो 4 12 और दो 14 5 और दो 7 दोस्तों प्यारे मित्रों सब में दो दो एड़ किया हुआ है सब में दो दो और ऐसे दो दो अक्षरों की जगया आपस में चेंज की है अगली बार अगर मैं फेर वेल को लेकर आता तो आप दो दो पे बात बनाओगे सी और एच बनेगा जी और टी बनेगा जी और वाई बनेगा एन और एन बनेगा उत्तर बनेगा आपका थार्ड ऑप्शन बच्छो एलफा बैट की नम्बरी को आज पास देखकर ट्राइ कर लिया तो शिवी शर्मा शिव धिरुयादव ताहीर गौरव राहुल के नायम क्या भाई का पॉश्चन बार के साइन जिरफ अविशेक रिया और अनिकेत सब बच्चों के पांच के पांच सवाल सही हैं तो तो पांच के पांच को कर लिए मेरे को खुशी तब मिलेगी मेरे को मन में अच्छा तब लगेगा जब 25 के 25 सवाल सही हो अच्छी ना तब बटा बात बनेगी अल्टिमेट तब बटा बात बनेगी घजब की छे नंबर सवाल सह गलती का कोई चन्स नहीं होना चाइए भाई साग ALEX जे नंबर सवाल में गलती का कोई चांस नहीं होना चाइए उन यह मानलो कि राइट वाली आकरती को लेफ्ट के उपर ओवरलेप करवाना है तो ओवरलेप करवाने पे सवाल क्या बनेगा दोस्तों ओवरलेप करवाने पे क्या बनेगा यह आपको बताना है राइट वाली आकरती को लेफ्ट के उपर दोस्तों ओवर लेप परवाना है कि मेटा स्काइक कर संदे है एक छुटी लेने का मन्त आमारा शुरू बैटा कल कॉमबेक है कल बेटा आपका कॉमबेक होगा बारा बजे देखो यह जब आकरती राइट में फोल्ड होगी विटा यह जब आकरती राइट में फोल्ड होगी आप Groß गैण डाउन में तो कोई चैंज नहीं होगा विट है लेफ्ट राइट में चेंज होता है लेकिन अप यंड डौन में कोई चैंज नहीं होता तो डार्क वाला एरिया उपर आएगा वो नीचे नहीं आ सकता ये कैंसिल हो गया बीच में एक रॉंबस बनेगा और प्लस का साइन ऐसा ही आएगा बीटा ये प्लस इसको टस्थोड़ी कर पाएगा ये भी नहीं बनेगा इसमें ये लाइन थी बैटा ये लाइन की ओלל मनें का फस्थ वाला फस्थिस्दा राइट उंसर फ़स्ट इस दा करेक्ट आंसर के सेवनन् नंबर कोशन मिर्श का सवाल दोस्तों कंबाईंड इसन्टरी लेवल के पेपर का आया हुआ सवाल है से यस एच ऐसल का PlayStation का आया options को eliminate कर लेजिए बिटा, options को eliminate कर लेजिए, options को eliminate कर लेजिए एक टी वन परसेंट बालक, अरे भाया मेरी बात समझो, आप केबल options को देखो, सवाल मत करो बेटा, ये F possible नहीं है, ये F possible नहीं है, दो तो उत्तर कभी बनी नहीं पाएंगे, अगर मैं एक की बात करता हूँ, ये वाला एक भी संबब नहीं है, तो तीन option आपके out हो गए, आपने options को eliminate करके चेक करना है, सवाल नमबर एक बहुत बढ़िया, सवाल नमबर एक बहुत बढ़िया, कॉल काता दाबेस्ट, मेरे भाई धन्यवाद बहुत बहुत, ठीक है, बैरी इजी, बैरी इजी, बैरी इजी, ये आते हैं, एनलोगी के, सेट पर बेस पॉस्ट्चन, सेट पर आधारित सवाल दोस्ते, एक मिनिट का टाइम दे रहा हूं बिटा, वन मिनिट, टोटल स्टूडेंट इंदा क्लास इस फोर हंडर्ड प्लस, चार सो से ज्यादा बच्चे क्लास में इसे में लाइव पढ़ रहे हैं बच्चो, और आपको हर एक बालक को उत्तर, पोल पर देना है, बच्चो कमेंट में आंसर मत दरना, कमेंट में आंसर करोगे तो बिटा, आंसर की लाइन लग जाएगी, कि समझ में नहीं आएगा, किसने सही किया, किसने गलत किया, उननीस परसेंट बालक इस सवाल का उत्तर दे पाए, केवल और केवल उननीस परसेंट, दोस्तों, यह जो पेपर में आपको करवा रहूना, यह कम्बाइंड हाइस केंटरी लेवल का, दोजार उननीस का पेपर है, भहिया, इस सवाल का लॉजिक यह था, चुराण में और ब्यासी को एड़ करके चार से भाग करना है, एक सो चैतर में चार का भाग दोगे, तो 44 बनेगा, बचो, फर्स्ट और थर्ड को जोड़के, चार का भाग दीजिए, मिडल संख्या बन जाती है, और यह लॉजिक पेपर में बहुत बार दिया जाता है, अड़तालिस और चैतर को जोड़ूँगा, चार का भाग दोगा बेटा, तो यह बनेगा एक सो चोवेस, चार का भाग दोगा, यह बनेगा 31 दोस्तो, 31 इस दा करेक्ट आंसर दोस्तो, 31 आज का करेक्ट आंसर बनेगा, बहुत बढ़िया सवाल था, आज पेपर का आएगा मजा, आज दिखेंगा रिजल्ट है, बुद्धिमान बच्चों, आज दिखेंगा आपका टेलेंट, तो यह आपकी बेटा स्पेशल क्लास बताओ, कल भी लगवा दूं क्या, मैं लिस्कस करता हूँ एक बार, एक्चुली कल 12 बजे कॉम बेक होता है, तो उसका बेटा टाइम क्लैश होता है, टाइम क्लैश नाओ पस यह चाहता हूँ, देखता हूँ मैं आपको बेटा इंफर्म कर दूंगा, वैसे 99% चाहस तो यह है कि कलास कल नहीं होगी, कलास मंडे को होगी, ति भी कोई एक परसेंट की योजना बन गई, तो मैं आपको बेटा टेलेग्राम पर इंफर्म कर दूंगा, कोई दिखत वाली बात नहीं है। सबसे पहले आप इन्हें काउंट कीजिएगा, सबसे पहले बेटा आप इन्हें काउंट करना, टोटल बालक पिटर ले जाओ, पांसो पर, चार सो जलाएं पड़ रहे हैं, पांसो कर दो इसको आप, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चौदा, पंद्रा, सोला, सत्रा, ठारा, उन्निस, बीस, इकिस, बाइस, तेश, चौ छे, फेक्टर में तोड़ सकते हो, दोस्तों, इससे अगर चार-चार में बनाओगे, तो कहानी बनेगी, अल्टरनेट, आठ, आठ, पे बनाओगे, तो कंटिन्यू बन जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, टी, सी, क्यू, एम, टी, सी, क्यू, एम, का ओर्डर बन गया, बी, सी, डी, एन, बी, सी, डी, एन, बी, सी, डी, एन, का ओर्डर बन गया, पीटा, हमेशा, ये एक परकार की सिक्वेंस में ऐसे ही बनता ہے, Q, D, C, करने की नहीं थी टेलीग्राम चैनल का मेरे नाम है सुमित गोयल क्लासेज माइन नेम सुमित गोयल लिखाव सामने आपके सुमित गोयल क्लासेज अगर इस पे बटा आप जाओगे तो आपको पूरे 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 बटा क्लास का नोटिफिकेशन मिल जाएगा सुमित गोयल क्लासेज नाम से कर दश नंबर सवाल दाइस का सवाल सारे बच्चे करपाते होंगे दाइस का सवाल तो सारे बच्चे करपाते होंगे मैंने आपको प्लसप के बाए सब्रा इसु diy आप आप सब को च्चर्पाएंगे, आप सब को समझ पाएंगे। भाउत बढ़र आगए आप got यह dice number 1 है यह dice number 2 है और dice number 3 है आप जानते हो कि जब एक surface common मिल जाता है तो आपको सारी बात के answer मिल जाते है जैसे second में और third में अगर देखा जाए 3 common है तीन च्छऴ पांच तीन चार दो इस तीन को काट के 1 माल ले जिए तो दोस्तो आपसे पूछा गया जब उपर एक बिंदू है निचे कितने होंगे निचे तीन बिंदू होंगे आपने कहा जी सर्फ ऐसे नहीं करेंगे फर्स्ट और सेकेंड से करें तो इनमें छै कॉमन है छै दो एक छै पांच तीन इसे काटोगे चार तभी भी एक के सामने तीन ही आएगा एक और तीन आमने सामने आना कन्फरम है वेन टू सर्फेस आर कॉमन जब दो सर्फेस कॉमन होते हैं दोनों को मगउन को छोड़ दीजिए तीसरा आमने सामने उता है जब केवल एक सर्फेस कॉमन होता है क्लोगवाइस करना होता है शिब ताहर्यशृ दिरु कशन मारिकस्ण और के पांच बालकisen दस के दस सवाल कर पारे हैं सुनाली रक्षित शिवी सूरज और विपुल आपने नौ सवाल किये बई बात अगे आसान सवाल आ गया यह इस सवाल को देखकर मेरे को लग रहा है यह सवाल बहुत इजी है यह मेरे को लग रहा है यह सवाल बहुत इजी है आप लोग कर पाएंगे आज के पेपर में दोस्तों सैट वाले कॉश्ण दो आ गए हैं दोस्तों आज के पेपर में वाले कॉश्ण दो आ गये हैं भै कि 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 लास में बिटा बच्चों को बिजगाइड मत करो रहे आध का स्क्राइड दोस्तों चोंसे नौका स्क्राइड दोस्तों इक्यासी दोनों का जोड एक सो पंतालेश सेम काम चैका स्क्राइड साथ का स्क्राइड नंचास दोनों का सम हो गया 85 तो तीन नंबर विकल्प आपके सवाल का उत्तर थार्ड नंबर पेड़ा बिल्वी राइड आंसर मेहनत का सफलता से वैसा ही संबन्द है जैसा अपराद का किस से होगा और कई नालायक लोग तो दे मेहनत करने पर आपको सफलता मिलती है दोस्तों मेहनत करने पर आपको सफलता मिलती है और एक परसेंट लोग ऐसे हैं जिनको अप्राद करने पर इनाम मिलता है बेटा वास्तों में इनाम मिलता है पुलिस वालों के पास में ना एक मशीन होती है पटे मारने वाली उससे बै पीटएपe जो पटे पड़ते ना बरबर से भिठा उनप goal पिटए बेख साइट में अनोल भाइक से था雙ा फिर देंग ऑग्वाई को अगर व्यक्तरा देखने हो देख लेना भी नाम क्या साइं तो कि की अग्धिमेट सवाल दोस्तों बढ़िया सवाल कई बालन गल्द करेंगे अगर पॉलिस डिपार्टमेंट में हमारे बहुत मित्र है वेटा बहुत सरक्यल नंबा चड़ोवाईड है कि पॉलिस डिपार्टमेंट में ठिक ठक जानकरी है विटा आपने लाज सिना जी यूटूब पे क्लास बेटा लगेगी मंडे के बाद आफ्टर मंडे मंडे अनवार्ट्स प्यारे दोस्तों 53 को और 477 को देखता हूँ तो यह मैं कह सकता हूँ कि exactly अभी टाइम पढ़ा है प्याँ exactly 9 times किया गया है नो गुणा किया हुआ है और इसमें नो गुणा नहीं है इसमें नहीं है 49 का नो गुणा करूँगा 351 बनता है बच्चो यह 350 बनता है 9 से गुणा किया गया था आज तो मतलब भईया आज तो मतलब भईया कहनी गजब की बनती है आज तो लोचिक गजब गजब के आ रहे हैं चार में से एक चीज़ को अलग करने में चार में से एक को अलग करने के लिए बागी के तीनों को सेम करना पढ़ता है एल्फा बेट बेस सवाल दोस्तों क्लासिफिकेशन का आज शाम को चार बजे तुम्हें क्लासिफिकेशनी एल्फा बेट टॉपिक पढ़ा जाएगा शांदार तरीके में दस बजे से लेकर बेटा साधे ग्यारा बजे तक अपना एवरेज का बैच चल रहा है जहां पर हमको अर्थमेटिक का इंपोर्टेंट टॉपिक एवरेज करवा रहे हैं और दोस्तों चार से लेकर अपने पढ़ाने की कला को ही कंटिनिव करने लगे अठारा चौबिस अठाइस का मतलब बीको आप दो भी कह सकते हैं और अठाइस भी कह सकते हैं यू का मतलब इक्यस दोस्तों दस सोला उनिस तेरा इक्यस सताइस तेस चौबिस दस सोरी दस नहीं चार चार दस तेरा और साथ तो पेटा यहां मेरी बात समझो देखो प्लस का च्छे है ये भी प्लस का च्छे ये प्लस का च्छे ये प्लस का तीन है ये प्लस का तीन है और ये प्लस का तीन है डिफ्रेंस इसी पॉइंट पर आया डिफ्रेंस इसी पॉइंट पर आया डिफ्रेंस इसी पॉइंट पर आय उम्र भर गालिब मैं यही भूल करता रहा धूल जमिती चहरे पर मैं आइना साफ करता रहा यह लाइन मेरी एक मालक के लिए जो अरेकेडमी प्लस पर नहीं है सब्सक्राइब नहीं किया हुआ और बार बार एक ही कमेंट कर रहे हैं किसा रिफ्रेश करो लेग हो रहा है रिफ्रेश करो सर्थ रिफ्रेश करो रिफ्रेश करो रिफ्रेश करो मैं लगबग साड़े तीन सो बार यह कमेंट पढ़ चुका हूं रिफ्रेश करने बाला तो मेरे भाई एक बार तू अपने और स से रिफ्रेश कर ले क्या पता सही हो जाएं कि कलास में साड़े चार सो बच्चे लाइव बढ़ रहे हैं उनके पास तो सब कुछ ठीक चल रहा है भाई तेरे पास लेग चल रहा है तो मलब दिक्कत कहीं जाधा है रहा है आज पेपर में मज़ा आ रहा है आज पेपर में मज़ा रहा है है आज पूरी कहानी डद्गमगा जा रही है देखते हैं आज कितने वालक 25 के 25 सवाल करा दें कर दो बनेगा कि निर्भ्या सिंग भई तुम्हारे क्या पेट में दर्द हो रहा है तुम्हारे पेटे पे इतना दर्द क्यों हो रहा है वह कि तरेपन परसेंट बालक इस सवाल का उत्तर कर पाए सुनो मेरी बात देखो भाईया ए और बी के पास मिलाकर दो सौक पंतालिस रुपए है ए और बी के पास टोटल टू फॉर्टी फाइव रुपए से हां अगर एसी को ग्यारा रुपए दे दे तो ए और बी के पास बराबर हो जाएगा देखो भाईया ए अपने पैसों में से ग्यारा रुपए अगर सी को दे दे तो ए और बी के पास एकपल हो जाएगा तो प्यारे मित्रों आप यह कह सकते हो क्या ए और बी का डिफरेंस ग्यारा है ए और बी का डिफरेंस ग्यार तो बस दोस्तो अगर आपको A की value चाहिए तो भी ग्याद कर सकते हो, B की value चाहिए तो भी ग्याद कर सकते हो, A पुछे तो इनको जोड के आधा कर दो, A पुछे तो इनके जोड के आधा कर दो, 256 बटे 2, 128 बन जाएगा, अगर B पुछे तो difference लेके आधा कर दो बिटा, difference ले पंद्रा के पंद्रा सवाल के वल तीन बच्चे मिलें मेरे पास शिव धिरू ताहिर पीनोंने बेटा 15 सवाल सभी है और 14 सवाल सभी है सोनाली शिवी रक्षित अभिशे गगन कुष्टन वार्प वाले भाया और विनोद बड़ा आसान सा और बड़ा सिंपल सा क्वेश्टन जानकारी क्या आती है बच्चो बने रहेगा हम पूरे 25 सवाल करेंगे एक एक सवाल के बारे में पूरी जानकारी पढ़ेंगे डिटेल में प्यारे दोस्तों आप लोग जानते हैं आपके अपने अपने प्लस प्लैटफॉर्म पर हर वेनस्डे हर बुद्वार को बहुत सा आने वाले बिटा वेनस्डे से आपके लिए कई सारे बिटा नएने बैचे शुरू है जिनमें आप इंडिया के टॉप एजुकेटर से लाइफ पढ़ सकते हैं बचो अगर आप अनकेडमी प्लस पर सब्सक्राइब करते हैं तीस से जादा बैच आपको एवरी वीक मिलते ह चालिस हजार से अधि घंटे का recorded content आपके लिए अवेलिबल है तीन सो से जादा class per day होती है बचो बीस हजार से अधि practice questions अवेलिबल है 26 मई से बैच स्टार्ट होगा बचो जिनमें ववन रावसर रानी मैं राहुन अरोड़ासर और मैं सुमित गोयल आपसे लाइव पढ़ेंगे पूरे पूरे कोर्स को हर एक टॉपिक की बैटा PDF मिलेगी हर एक टॉपिक आपका डिटेल में होगा complete से एटी ब्रहमास्तर बैच मेटा हमारा है 26 मई से एवन सुपर क्लास बैच है बचो संकर 1000 प्लस बैच है यह वाइफाइ स्टेडिक टीम से बैच है बचो हर एक बैच को आप एन्रोल कर सकते हैं unlimited access है कितनी बार भी बढ़ो सब आपके लिए निश्व लिए सब आपके लिए फ्री है बचो सफलता बैच सीजियल 21-22 के लिए बचो इसके अलावा हमारे जो एक्स्ट्रा लाइन अप बैचेज हैं बचो करते हैं तो गजब का ओफर चल रहा है बैटा एक साल के लिए दो महीने फ्री दो साल के लिए चार महीने फ्री और इसके साथ आपको पच्छी सो रुपई की कीमत का एससी कंबाइन हास्केंडरी लेवल का तीस सेट का बैटा पूरा पेपर मिलेगा और आज से ये पेपर आपके अप्लोर होना शुरू हो जाएंगे आज से टूड़े की करा से कल संड़े है बचों कर इतवार है संड़े दोपहर बारा बचे बैटा आपके साथ अनकैडमी पर एक लाइव कॉमबेक टेस्ट होगा ये टेस्ट टॉप करने वारे बच्चों को पेटा स्कॉलर्शिप फ्री मिलेगी पेटा उनका एडमिशन फ्री होगा और आप इस कॉमबेक को जोईन करने के लिए मेरा रैफरल कोड लगा कर जोईन कर सकते हैं सबके लिए 100% फ्री है सारे बालक कॉमबेक को मस्त जोईन किया करो प्यारे बच्चों अगर आप अनकेडमी प्लस पर जोईन करना चाहते हैं तो दो साल के लिए अभी सब्सक्राइब कर लिजिए मेरा रैफरल कोड यूज करना भूलिया मत सुमित गोहल सर दस परसेंट का डिसकाउंट चार मह की ला हिउब्येन का इनको मिलेगा है उनको मिले और के लिए जिनके पास सबस्क्रिप्चन एक साल का यह चिनता मत करो आज के पेपर में तो कल तुमने किया है तो कोड हमारा लगा लिया ता शुतुष तुम्हें मन को सुकुन मिलता मन को शांति मिलती वेटा खाने की चीज़ें हैं बिटा खीरा भी और मसाले भी लेकिन दोनों अलग अलग चीज़ें दोनों का आपस में को रिलेशन नहीं है कई बात बच्चे बोलते हैं कि खीरा मसाला होता है यह सवाव तो करी लोगे तुम बड़े यार गजब के बालब को खीरे का नाम संतिम में पानी आ गया तुम्हारे बालब के लोगे बालब करी लोगे पानी यार रहा है सबसे पहले बटा आपके डिपार्टमेंट में जॉब खाली थी जॉब खाली थी तो आपने लोगों के लिए आपने अवेधन कर लो जब अवेधन किया और बोह अपने अवेधन कर दिया और जॉइनन खरवा One कि इस एक चार दो तीन पांच एक डोजिकल काम यह वोना जाहिए कि फॉसिल्स बिटा जीवाशन का जो अध्यन होता है उसे बोलते हैं प्लैडिनलोजी जीवाशन विज्ञार अगर इस सवाल में हिंदी ना दी जाती तो कई बालगों को समस्या होती लेकिन हिंदी ने आपके सब्जेक्ट को आपके कॉश्चन को इजी कर दिया कि हिंदी ना मिलती तो क्या पता कई बालक फर्जाते हिंदी ने भाईया कहानी को आसान कर वाल है अंगरेजी मध्यम वालोग पता था तो अच्छी बात है लेकि मैं पता रहूं कि कई बार हिंदी आपके लिए बहुत इस पर देख बन जाते हिंदर इसे म Scary क्यान बसे मद बढ़ने होता है न मना प्लांट्स की स्टडी को गोर्ते कूत के बिटा जो स्टार्टिंग में बढ़िया सवाल आ गए थे पेपर के स्टार्टिंग में अच्छे सवाल आ गए दोस्तों लेकिन अब थोड़े इजी कुश्चन चल रहे हैं अब थोड़े आसान सवाल चल रहे हैं आफ इसकी बाखी तीनों अबर्कर के टाइप किसान भी एक वर्कर है कारपेंटर भी एक वर्कर है टेलर भी एक वरकर है बाखी तीनों काईट ऑफ वरकर है अज़े कामगार का प्रकाली तो एठ शिव धिरू ताहिव शिवी शर्मा सोनाली गगन कॉश्चन मां के रिया और महिमा अठाना सवाल कर पाए है हां बिटा ये क्लास डेली होती है बस कल नहीं होगे अरे ये हाथ के कारगार मैंने वरकर लिखकर दिया वरकर वरकर का मतलब हाथ के कारगार क्या मानोगे यह कुझा सीं सेम जगा सेम टाइम सेम जगा सेम टाइम अगल यह दिन फिर मारत जानिया किछा तत्य खड़ी कल विंदर बिल्या दा गाना निगा वरे ये गाना संदीप गल्दा संदीप गल्द कि वेक्सिंद कल लगेगी भाईया कल चुमारो हमारे यह वेक्सिंद कल लगेगी आज रात को खुलेगा नौ बजे स्लोट नौ बजे स्लोट में करवाएंगे एजिस्ट्रेशन और फिकल लगवाएंगे को भी शिल्र की वेक्सिंद 77 परसेंट लोग इस सवाल का उत्तर दे पाए 77 परसेंट ट्राइंगल काउंट कीजिए अरे बिटा कोई कहा रहा कोई शिल्ल बैटर है कोई कहा रहा स्कूत्रिक बैटर है मैं कहता हूं कोई मिल तो जाए दवाई कोई मिल तो जाए कोई आज के टाइम में मैडिसिन मिलना बड़ी बात है क्लास में बालक मिलते हैं मैं बांते बांते के क्लास में लोग मिलते हैं अलग अलग प्रक्ट कार के हैं एक बालक है मैं डिस्क्राइब कि दवाई कोविशिल्ड कोविक्सिन और स्कूत्निक तिनों में से कोई लग जाए एक बालक ने बड़ा अजीब सक्रमेंट किया वह विस्की इस बैटर अब मैं कुछ बोलूंगा फिर आप कुछ सुनोंगे नहीं शोकीन आदमी नहीं है बैटा यह कहता ना भाईया जो इसकी बैटर है पूछने वाला हो भाईया घर में कोई अपममी है उनको मैडिसिन लगानी है विस्की पिलाएगा क्या घर में कोई बड़े लोग होते हैं उनको अगर बैटा वेक्सिन लगवानी है लादे बोटल वाईये क्यों फालतों में इत्ता फॉम बढ़ता है इत्ता काम करता है खड़का दे क्या दिकरता रही है लबाबा एक एक बनाव शोडाज करोना को मारते हैं लोग यह ट्राई कर लिए अगरो लेक्सिनेशन बेटा वेक्सिन लगवाल लिजिए बहुत फाइदे वाली बात नुक्साल नहीं किसी प्रकार का कोई डरने वाली कोई बात नहीं है लोग लिए बारह इसमें नो ट्रेंगल इसमें और पांच ट्रेंगल इसमें बारह नो एक के बढ़ा जब भी कभी न अरोग्या जे तु एप पर अपना इस उसने कऱा के रहो जब स्लॉट खुलती रात को नो बजे रात को नो बजे श्लॉट कुलते है बेटा तो आप आट शतावन अठावन पर लाइव रहके उसको ट्राइब करते रहना अधावन पर ट्राइब करते रहना करते रहना देन आपको टाइम पर बेटा स्लॉट मिल जाएगी बालक पूछ रह जी वैक्सिन लगवा लेंगे तो कुरोना होगा न लेकिन आप उस विमारी से रिंकावर जल्दी हो जाएंगे आपके फेफ़डों में इतनी जान आ जाएगी एक बढ़िया सवाल है यह थोड़ा टाइम टेकिंग सवाल होता है बचो यह इस सवाल को करने में थोड़ा टाइम लग जाता है जो लोग रिकावर हुए उन्हें कोविड से रिकावर होने की छे हफते बात में वैक्सिन लगवाने की सला दी जाती है लग्डेर महिना बिल्कुल आ रहें बिटा बिल्कुल कंपसरी है बिना फोटो केंचे दवाई काम नहीं करती बेटा अपने साथ में स्टूडीओ ले जाना पड़ेगा अपने साथ में e प्रियुजरे भीजी और यहां जो तर यहां है बिटा तरेपन परसेंट बालक कर पाएं, the right answer is mother-in-law. L multiply J, L multiply J का मतलब है, L J का पती है, L is the pranat of J, L J का पती है, D minus L का मतलब D L का बेटा है, C minus D का मतलब C D का बेटा है, Q divide by C का मतलब होता है, Q C की माता है, यहाँ पर आप क्यों बनाएंगे, पर इतना बनते ही, J का क्यों से link आगया, सास बनना चाहिए, diagram आपको पर ले पढ़ना चाहिए, it's very easy, 21 में यह पाँच तुम देख लो ना बया, एक triangle तो आप दिंग्या, यह चोटा सा यह रहा है, उपर एक, दूसरा इसके नीचे है, दो, तीसरा आगे तीन, और दो triangle नीचे है, बटा चार और पाँच और उगल में पाँच, दिस्कोशन बिलोंग टू फिगर सिरीज, बड़ा ही आसान, बड़ा ही इजी सवाल है, बुस्तो बड़ा ही आसान, बड़ा ही सिंपल सवाल है, दो सवाल बचे हैं, आज देखेंगे, 25 में कुश्चन पे क्या बात समझ में आ, यह बैरी गुर्ण, 80% बालक कर लिए गजब बात, स्टार्टिंग स्टार्टिंग के सवाल, थोड़े ताबट तोड़ बैटिंग वाले आए थे, उसके बाद बहुत महल ठंडा हो गया, ऐसा ही पेपर में होगा वच्चा, यह डाइग्राफ उपर की साइड में फिर निच्छे आया, फिर यहां आया, तो यह मतलब दोस्तों मूव कर रहा है आपके इसाब से एंटी क्लॉक वाइज, अभी डिबा इदर आएगा, और डिबा इदर आएगा, इसमें राइट वाला इरिया ऑपर नीचे、 उपर नीचे डार्क वाला इरिया बनेगा नीचे, ऐसी बात बननी चाहिए, ऐसी बात बनेगी, तो ऑप्शन नमबर एग्र सिल ऑप्शनन नमबरल चार अर्पिर। की अच्छा सरक्राइक है, लेफ्ट में फिर राइट में फिर राइट में आएगा सी उत्र बनेगा बिटा बस मैंस्तर को दिरू एकी बालग बचा भाईया शेव शेवी सुनाली ताहिर गगन क्वश्चन मारक मरे भाईया अनकेट रिया और आरध्या बहुत बढ़िया दो सवाल बाकी हैं दो सवाल बाकी हैं सम बैट सा क्रैब नो बैट इसा क्रैब नो क्रैब इसा आइंड में एक मिनट का टाइम सिलोलिजम में आपको मिल रहा है एक मिनट का वक्त सम आइंड सार बैट सम आइंड सार क्रैब केकड़े हैं केकड़े केकड़े एक बी और सी बनेगा मिटा अब कह रहा है सम बैट सार क्रैब पार्शली है नो क्रैब इसा आइंड गलत है और यह पार्शली है एक और तीन में आइदर और आना चाहिए बैट क्रैब हो भी सकते हैं नहीं भी और यह आपस में कट भी सकते हैं नहीं भी एक में तोनों आइदर और बनेगा एक में और तीन में दोस्तों आज के पेपर का आखरी सवाल दोस्तों अच्छीसमा कोशन आगया जी बोड मास का सवाल बोड मास के सवाल दोस्तों बड़े इसी बनते हैं आप इन सवालों को सौल करने के लिए डिवाइड का मूल मंतर लगा रखना बिटा डिवाइड का मूल मंतर लगा रखना डिवाइड की बात को बि है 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 200 미न kann पूरा पूरा भाग जाता है कि इतना हिंट आपके लिए काफी है कि 207 में नौ का पूरा पूरा भाग जाता है दोसो साथ में नौ का पूरा पूरा भाग जाता है अगर इतनी बात देख लोगे अगर इतना गेम समझ लोगे फिर आपको सवाल करने में कोई दिक्कत नहीं है दोस्तों multiply की जगह डिवाइड कर दिया divide की जगह दोस्तों multiply कर दिया नो दुनी अठारा यह तेईस बन गया तेरा का स्क्वाइर एक सो उनेतर तीन सो चालिस तीन सो अटिस बनेगा यह माइनस तीन सो एक बनेगा दोस्तों तेईस पलस 37 करोगे तो 60 आ जाएगा और यही मेरे सवाल का उत्तर था option नंबर टी प्यारे बच्चों रिजर्ट क्या रहा शिम नंबर एक पे शिवी सो नाली धिरू ताहिल गगन कोशन मारक वाले भईया अनि केट रिया सब बच्चों ने चौबिस सवाल सही किया है राते हैं बेटा आपने 23 सवाल सही किया है मतलब आपकी क्लास की प्रफॉर्म की आज दिगलो टफ पेपर म आपने इतना ही अच्छा काम किया देरे बच्चों अगरी स्पेशल क्लास मंडे को आएगी और बेटा मंडे की क्लास का लिंक आपको टेलीग्राम पर प्रवाइड करवा दिया जाएगा बच्चों तब तक लिए शुक्रिया नमस्कार जैहित जैभारत ध्यान रखी अपन झाल